नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. 13 अक्टूबर 2020 मंगलवार के दिन परम एकादशी मनाई जाएगी। क्योंकि अधिक मास चल रहा है, पुरुषोत्तम महीना जिसको कहते हैं, और इस महीने की ये अंतिम एकादशी है, यानी कृष्ण पक्ष की एकादशी, परम एकादशी। तो परम एकादशी इस बार वैसे इसे परमा एकादशी भी कहते हैं, तेरह अक्टूबर को मनाई जा रही है। और सनातन धर्म में एकादशी व्रत सभी प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला माना गया है। इस बार परम एकादशी का शुभ मुहूर्त और पारना का समय हमने स्क्रीन पे दिया है। वैसे एकादशी व्रत कैसे करें? देखिए, सुबह सुबह जल्दी उठकर स्नान वगैरह करें। अगर संभव हो तो पवित्र नदी सरोवर में नहा लें। घर में नहाना है तो पानी में गंगा जल डाल के नहाएं, या फिर आप दो तुलसी के पत्ते ही डालकर नहा लें, वो भी गंगा जल के इतना ही नहाने का लाभ देगा, पुण्य देगा। इसके बाद अपने पितरों का सच्चे मन से इस दिन आप उनको याद करें, एक लोटा जल अर्पित करें। फिर भगवान सूर्य को एक लोटा जल अर्पित करने के बाद आप पूजा पाठ करें भगवान श्री हरि की। परम एकादशी, परमा एकादशी का कथा जरूर इस दिन सुनना चाहिए। आइए हम आपको दो शब्द में कथा सुनाते हैं, ज़्यादा लंबा समय नहीं लेंगे। देखिए, प्राचीन काल में सुमेधा नामक एक ब्राह्मण था। उसकी पत्नी का नाम पवित्रा था। वह परम सती और साध्वी साध्वी थी। निर्धनता में जीवन जीने के बाद भी वे परम धार्मिक थे और सदैव अतिथि सेवा में तत्पर रहते थे। एक दिन गरीबी से दुखी होकर ब्राह्मण ने परदेश जाने का विचार किया, किंतु उनकी पत्नी ने कहा, धन और संतान पूर्व जन्म के दान से ही प्राप्त होते हैं, अतः आप इसके लिए व्यर्थ चिंता ना करें। एक दिन महर्षि कौंडिल्य उनके घर पधारे। ब्राह्मण दंपति ने उनकी खूब सेवा की। अब महर्षि ने हालत देखकर उन्हें परमा एकादशी का व्रत करने को कहा। उन्होंने कहा, दरिद्रता को दूर करने का सुगम उपाय यही है, तुम दोनों मिलकर अधिक मास में कृष्ण पक्ष की एकादशी का व्रत रखो और इस एकादशी के व्रत से यक्षराज कुबेर धनाधीश बना है, हरिश्चंद्र राजा हुआ है। ऐसा कहकर मुनि महर्षि कौंडिल्य वहां से चले गए और सुमेधा ब्राह्मण ने पत्नी सहित यह व्रत किया। प्रातः काल एक राजकुमार घोड़े पर चढ़कर आया और उसने सुमेधा को सर्व साधन संपन्न, सर्व सुख समृद्ध कर एक अच्छा घर रहने को दिया। इसके बाद उसके समस्त दुख दूर हो गए। तो इस तरह से इस एकादशी का महत्व बढ़ जाता है। इस दिन एकादशी पर आप पूजा जरूर करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करें। क्योंकि आज का हमारा टॉपिक है गाय। गाय जिसमें समस्त देवी देवताओं का निवास है और जब भी एकादशी का दिन आता है तो गाय का विशेष महत्व बढ़ जाता है। ऐसे में गाय को अपने हाथों से गुड़ खिलाइए। गुड़ अपने हाथों से खिलाए। अगर गाय ना मिले तो आप किसी पास के मंदिर में रखाएं, पीपल के नीचे रख दें, इससे भी आपको उतना ही लाभ होगा। फिलहाल आपसे विदा लेना चाहेंगे। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। हर हर महादेव, धन्यवाद।